अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए लेके आए हैं fried rice की recipe, easy quick and लजीज fried rice. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने 500 ग्राम चावलों को धो करके 20 मिनट पहले भिगा दिया था, बासमती चावल है, और पानी गर्म होने के लिए रख दिया है, दो लीटर पानी, जिसमें टू एंड हाफ़ टी स्पून नमक डालेंगे, भर के नमक डालिएगा और इसको हल्के से चला लेते हैं और पानी को उबलने देते हैं। देखिए पानी उबलने वाला है, अब हम इसमें चावल डाल देते हैं और तेज़ आंच पे हम इसे पका रहे हैं। अब आंच को हल्का से मध्यम करेंगे, मीडियम फ्लेम, और वन टेबल स्पून सफ़ेद सिरका डालेंगे, वाइट विनेगर। ऊपर जो झाग आएगा उसे हम उतार लेंगे। देखिए चावल पक चुके हैं, अब इनको हम छान लेते हैं, जो ज़्यादा पानी था वो निकाल देंगे। देखिए ये पूरी तरह से पक चुके हैं। फुल कुक चावल चाहिए हमें fried rice बनाने के लिए। One and half tablespoon fried rice masala मिलाएंगे। आप घर का बना हुआ या बाज़ार से लेके fried rice मसाला यूज़ करें। आप अचारी मसाले के साथ भी चाहें तो fried rice बना सकते हैं। अचारी मसाले की रेसिपी मेरे चैनल पे मौजूद है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और ठंडा होने के लिए छानने के बाद हम रखेंगे मसाला मिक्स करके। याद रहे आधा किलो चावलों में मैंने one and half tablespoon fried rice masala मिलाया है। पूरी तरह ठंडे हो जाएंगे चावल तो ज़्यादा अच्छे बनेंगे। देखिए मैंने दो जगह कर दिया था इसे, एक प्लेट में भी फैला दिया था। इस तरह से ये पूरे ठंडे हो चुके हैं। बनाना शुरू करते हैं। एक बड़ी सी कढ़ाई में एक चौथाई कप ऑलिव ऑयल लिया है मैंने। बड़ी कढ़ाई इसलिए चाहिए ताकि चावल अच्छे से मिक्स कर सके हम, कोई परेशानी ना हो। एक अदद बड़े साइज़ की प्याज है कटी हुई, इसमें हम डाल देते हैं। तीन अदद हरी मिर्चें हैं, वो भी डाल देते हैं। हल्का सा सौते करेंगे। एक अदद गाजर है, लंबाई के रुख पर छोटे छोटे टुकड़ों में कटी हुई। एक अदद बड़े साइज़ की शिमला मिर्च है, वो भी लंबाई के रुख पे काटी है, उसको डाल दिया। और 200 ग्राम हरी मटर के दाने हैं, ताज़ा मिले तो वो ले लें या फ्रोज़न हो तो वो भी ले सकते हैं आप। इनको हल्के से मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पर सौते करेंगे। हाफ टी स्पून नमक डाल देते हैं इसमें। चूँकि नमक चावलों में भी है और थोड़ा नमक fried rice मसाले में, इसलिए नमक एहतियात के साथ डालें। हम इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। मीडियम फ्लेम रखी हुई है मैंने। और हाफ टी स्पून कुटी हुई काली मिर्च डालेंगे। बस इतने ही मसालों के साथ हम इसे बना रहे हैं। ये अच्छे से सौते हो चुके हैं। सब्जियां इतनी भुने कि उसमें क्रंच बाकी रहे। अब इसमें हम चावल डालेंगे और हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। बिल्कुल इस तरह से हल्के हाथों से मिक्स करें ताकि टूटे नहीं। जब चावल ठंडे होते हैं तो मिलाने में आसानी होती है और चावल टूटते नहीं हैं, इसलिए हमेशा ठंडे चावल यूज़ करें। इसमें थोड़ी सी हरी धनिया की पत्तियाँ डालते हैं, एक बार और हल्के हाथों से मिक्स करते हैं और लीजिए हमारा जायकेदार, लजीज, खुशबूदार fried rice तैयार है। इसमें आप अपनी पसंद की और भी सब्जियां चाहें तो मिला सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो सब्जियां मिक्स कर लें। तो चलिए अब इसे निकाल लेते हैं, ये सर्व करने के लिए तैयार हैं। बहुत लजीज जायके वाला ये चावल होता है। देखिए कैसे खिले खिले से चावल तैयार हुए हैं। आप इनको आसानी के साथ बनाएं, खाएं। हमारी रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबा लें। शुक्रिया।